मैं अनिल कुमार दीक्षित अपने एक नए वीडियो चैनल DixitJiSpeaks के साथ एक बार फिर आपके समक्ष हाजिर हूँ। आज है दिन बृहस्पतिवार और तारीख है 22 अप्रैल सन 2021। तो जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा ये जो प्रोग्राम है ये एक Motivational प्रोग्राम है, प्रोत्साहित करने वाला प्रोग्राम है और जिसमें हम अपनी व्यवहार कुशलता के ऊपर चर्चा कर रहे हैं। जो आज का जो वीडियो मैंने बनाया है वो ख़ास तौर से अपने युवा मित्रों के लिए बनाया है, ऐसे मित्रों के लिए, ऐसे युवा साथियों के लिए जो कि नए, नया रोज़गार कोई शुरू करना चाहते हैं, नई नौकरी के लिए जा रहे हैं, उनके लिए इसमें कुछ टिप्स दिए गए हैं कि अपने से बड़ों के साथ, अपने सीनियर्स के साथ, बड़े अधिकारियों के साथ या कोई भी बड़ा हो तो उसके साथ हमें कैसा व्यवहार करना चाहिए, उनके साथ, साथ हमने, हमें कैसा एटीट्यूड करना चाहिए। तो आज है कि इन बातों का आप अपने दिमाग में ध्यान रखिए, जब भी अपने से किसी वरिष्ठ व्यक्ति से मिले तो इनका ध्यान रखिए। बात अपनी शुरू करने से पहले मैं एक बार आपसे ये आग्रह ज़रूर करूँगा कि हमारे इस वीडियो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर पसंद आता है तो अपने मित्रों के साथ, रिश्तेदारों के साथ और अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ इसको सब को भी सब्सक्राइब करने के लिए शेयर करें और सब्सक्राइब करने के लिए करें। अपने सुझाव हमें बराबर भेजते रहें जिससे कि हमारे वीडियो चैनल की गुणवत्ता दिन पर दिन सुधरती रहे। आपका सहयोग ही हमारा संबल है। तो हम अपनी बात शुरू करते हैं। हम लोग बात कर रहे थे व्यवहार कुशलता के ऊपर। व्यवहार कुशलता के बाद हमने बात की थी कि हमको व्यवहार कुशल होने के लिए अपने व्यक्तित्व के विकास की आवश्यकता होती है। एक हमारा बाहरी व्यक्तित्व होता है, एक हमारा आंतरिक व्यक्तित्व होता है। आंतरिक व्यक्तित्व जो होता है हमारा, वो बाहरी व्यक्तित्व से कहीं अधिक गुणवत्तापूर्ण होता है। उसको ज़्यादा श्रेष्ठ होना चाहिए और हमको प्रेम मिलनसार होना चाहिए, प्रेमी होना चाहिए, मृदुभाषी होना चाहिए, सबके काम आना चाहिए। ये सारी बातें हमने सीखी थी। हम्म, प्रेम और सम्मान देने से ही हम समाज में व्यवहारिकता ला सकते हैं और अपने दोस्तों, मित्रों या दफ्तर में, अपने कार्य की जगहों पर, अपनी दुकान पर, अपने व्यापार में, सभी स्थानों पर हम लोगों के प्रिय बन सकते हैं और हमारा काम अच्छे से चल सकता है। यहाँ पर हम अपने कुछ टिप्स दे रहे हैं जो खासतौर से युवा मित्रों के लिए हैं। जैसे कि पहला है उसमें, अपने से वरिष्ठ व्यक्तियों से कागज, कलम इत्यादि मांगना शिष्टाचार के खिलाफ समझा जाता है, खासकर वरिष्ठ जनों से। जब भेंट करने जाएं तो अपने साथ ये सुनिश्चित कर लें कि हमारी ज़रूरत की वस्तुएं क्या हैं। जैसे कि अगर वरिष्ठ व्यक्ति के पास जा रहे हैं, उनसे कोई आपका सीनियर ऑफिसर है तो अपने पास कागज़ ले जाएं, पेन जाए ले जाएं और जो आवश्यक सामग्री हो, जो वो पूछना चाह सकते हैं, वो सारी सामग्री के साथ तैयार होकर के जाएं।
उसके बाद हम आती बताते हैं अपने से बड़ों के। हमेशा एक पुरानी कहावत है, घोड़े की पिछाड़ी बुरी बुरी और साहब की अगाड़ी बुरी। ये तो एक कहावत है, लेकिन इसके पीछे मंतव्य यही है कि हमेशा अपने श्रेष्ठ लोगों के साथ श्रेष्ठ आचरण करना चाहिए। यदि हमारे साथ बड़े लोग चल रहे हैं तो हमेशा उनके, उनसे हमको उनके बगल में और थोड़ा सा पीछे के ओर चलना चाहिए। अगर हमारे से वरिष्ठ कोई बड़ा हमारा माता है, पिता है या कोई भी रिश्तेदार हैं, कोई भी वरिष्ठ जन है, अधिकारी हैं, तो हमको हमेशा उनके थोड़ा सा पीछे चलना चाहिए। जैसा कि आमतौर से लोग रखते हैं कि कि अगर वो उनसे ऊंचे पर हमें नहीं चलना चाहिए, हमसे उनको उनसे थोड़ा सा नीचे होकर के चलना चाहिए। और ख़ास तौर से उनके आदर्श स्थिति होती है कि हम उनके लेफ़्ट साइड में थोड़ा सा पीछे की ओर चलें, पहले वो आगे वाली सीढ़ी उतरे, उसके बाद हम सीढ़ी पे उतरें। ये दो बातें हो गई। तीसरी है, कभी भी किसी के किसी भी सीट के ऊपर आसन नहीं रखना चाहिए। यदि हम किसी अधिकारी के सामने बैठे हैं तो नीचे से अपने पैर चला रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। ना ही हमारा जो पोस्चर जो है टेढ़ा मेढ़ा होना चाहिए कि हम अपनी दोनों जो है कोहनियाँ उनकी टेबल पर रख करके और इस तरह से बात करें। इस तरह से हमें बात नहीं करनी चाहिए। हमें जो है सीधी सीधी सी सीधे से बैठ के बात करनी चाहिए। जब किसी आदर योग्य व्यक्ति को अपने पास बुलाना हो या किसी और को बुलाने के लिए कहना हो, तो ये कहने के लिए कि, कि उन्होंने आपको बुलाया है या आप यहाँ आ जाइए, इससे बेहतर होगा कि हम कहें कि, कि वो आपको याद कर रहे हैं या हम आपको याद कर रहे हैं। हमारी व्यवहार कुशलता का महत्व ज़्यादा है, न कि हमारे धन का। ये महत्वपूर्ण नहीं है कि आपके पास धन कितना है, आपकी जेब कितनी भारी है, ये महत्वपूर्ण है कि आप कितने व्यवहार कुशल हैं। अपनी व्यवहार कुशलता से ही सही लोग जो लोगों का आप दिल जीत सकते हैं। तो हमारा जो ये आज का सेशन था ये अभी समाप्त करते हैं। हम इसके बाद दोबारा फिर मिलेंगे। तब तक के लिए हम आपसे विदा लेते हैं इस आग्रह के साथ कि हमारे वीडियो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। अगर पसंद आए तो अपने मित्रों, रिश्तेदारों और फैमिली मेम्बर्स को भी सब्सक्राइब करने को कहिएगा और अपने सुझाव और अपनी टिप्पणियों से हमें अवश्य अवगत कराते रहिएगा। अच्छा, तो नमस्कार, फिर मिलेंगे।